Hello everyone, welcome back. आज हम बात करेंगे नेक्स्ट जीनियस के बारे में और वो हैं आर्यभट्ट। तो क्या आप जानते हैं आर्यभट्ट कौन थे? Aryabhata was the first Indian mathematician and astronomer. India में आर्यभट्ट के नाम से बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं और इंडिया की जो फर्स्ट सैटेलाइट थी वो भी आर्यभट्ट के नाम पर ही लॉन्च की गई थी। तो आज हम बात करने वाले हैं आर्यभट्ट के बारे में। आर्यभट्ट एक great Indian mathematician and astronomer थे। आर्यभट्ट का जन्म चार सौ छिहत्तर सीई कॉमन एरा में हुआ था और इनकी डेथ पाँच सौ पचास सीई कॉमन एरा में हुई थी। आर्यभट्ट का जन्म गुप्ता डायनेस्टी की कैपिटल पाटलिपुत्र में हुआ था। पाटलिपुत्र जिसे अभी हम पटना के नाम से जानते हैं, और इनकी शिक्षा पाटलिपुत्र के ही एक टाउन कुसुमपुरा में हुई थी। और ऐसा माना जाता है कि आर्यभट्ट नालंदा यूनिवर्सिटी के हेड भी रहे थे, ये वहाँ के एच ओ डी भी रहे क्योंकि वहाँ पर इनकी लैब थी और इनकी एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी भी वहाँ पर थी। ये वहाँ पर पढ़ाई करते थे और वहाँ पर अपना मैथमेटिक्स के ऊपर जो भी इनका वर्क था ये इन्होंने वहीं पर किया। तो आज हम बात करेंगे आर्यभट्ट के मैथमेटिक्स में कंट्रीब्यूशन के बारे में। तो सबसे बड़ी बात ये थी कि आर्यभट्ट में मैथ्स में मैथ्स का यूज़ ही नहीं किया। इसका मतलब ये है कि इन्होंने बिना डिजिट का यूज किए मैथ्स को कोड किया था अल्फ़ाबेट की हेल्प से। इन्होंने अल्फ़ाबेट का यूज़ करके मैथ्स को कोड किया था, ठीक है। उसके बाद आर्यभट्ट का जो सबसे मेजर वर्क है वो है आर्यभट्टिया, जो इनकी बुक है जिसमें इन्होंने पूरी मैथमेटिक्स को एक्सप्लेन किया है। और जब ये सिर्फ तेईस साल के थे जब इन्होंने ये बुक लिखी थी। तो हम यहाँ पर बात करेंगे आर्यभट्टिया जो इनकी बुक थी इसमें इन्होंने क्या क्या मैथमेटिकल वर्क किया है, और वो है algebra, trigonometry, spherical trigonometry, three D trigonometry और sums of power series, table of sines. जो आप पढ़ते हो साइन थीटा कोस थीटा की जो टेबल है साइन टेबल, वो आर्यभट्ट ने ही बनाई थी। लेकिन इसमें इन्होंने किसी भी डिजिट का यूज नहीं किया, इन्होंने सिर्फ कोडिंग की हेल्प से, अल्फ़ाबेट कोडिंग और संस्कृत भाषा की जो कोडिंग थी उसकी हेल्प से इन्होंने पूरी मैथमेटिक्स बनाई है। और इसमें इन्होंने संस्कृत के वर्सेस मतलब छंद का ही यूज़ किया है। छंद का यूज़ करके इन्होंने मैथ्स के बारे में बताया है। उसके बाद हम बात करते हैं आर्यभट्ट की सेकंड बुक जो थी आर्य सिद्धांत। लेकिन अभी इनकी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो खो गई हैं। इसमें इन्होंने बात की है एस्ट्रोनॉमी के बारे में। एस्ट्रोनॉमी जिसमें अर्थ कैसे रोटेट करती है, इक्लिप्स के बारे में बताया है। तो ये सब इन्होंने बताया है आर्य सिद्धांत में। उसके बाद आर्यभट्टिया जो इनकी बुक है इसमें एक सौ आठ वर्सेज हैं, एक सौ आठ छंद हैं, जिसे इन्होंने चार चैप्टर्स में डिवाइड किया है, फोर चैप्टर्स में।
इस बुक को जो इन्होंने फोर्थ चैप्टर में डिवाइड की है उसमें हर चैप्टर में एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में बात की है। तो इनके जो फर्स्ट फर्स्ट चैप्टर है वो है गीतिका पद, सेकंड है गणित पद, थर्ड है काल क्रिया पद और फोर्थ है गोला पद। इनका फर्स्ट जो चैप्टर है गीतिका पद, उसमें इन्होंने बात की है table of sign and large units of time के बारे में बताया है। सेकंड चैप्टर है गणित पद, जिसमें इन्होंने simple quadratic equation, simultaneous and indeterminate equation and arithmetic and geometric progression के बारे में बताया है। थर्ड जो है इनका चैप्टर वो है काल क्रिया पद और इसमें इन्होंने पोजीशन ऑफ प्लेनेट के बारे में बात की है, इक्लिप्स के बारे में और अर्थ जो सन के अराउंड रिवोल्यूट करती है और अर्थ जो अपने एक्सिस पर रोटेट करती है, तो रोटेशन का जो टाइम है वो इन्होंने बताया है, एग्जैक्ट ट्वेंटी फोर आवर्स इन्होंने ही बताया है। उसके बाद फोर्थ आता है गोलापद। गोलापद में इन्होंने ज्योमेट्री के बारे में बात की है, ट्रिग्नोमेट्री के बारे में और shape of earth, zodiac sign मतलब राशि जो हम देखते हैं वो भी किसने बताया था? आर्यभट्ट ने ही बताया था। उसके बाद cause of day and night, उनके बारे में भी किसने बताया? आर्यभट्ट ने बताया। आपको पता है जीरो किसने इन्वेंट किया? तो जीरो का इन्वेंशन भी आर्यभट्ट ने ही किया था। और उसके बाद इन्होंने ही ल्यूनार एंड सोलर इक्लिप्स और साइड्रल पीरियड और हेलियोसेंट्रिज्म, हेलियोसेंट्रिज्म क्या होता है जिसमें अर्थ एंड प्लेनेट सन के अराउंड रोटेट करते हैं, तो उसके बारे में भी डिस्कवर किसने किया था? आर्यभट्ट ने ही किया था। और ये सब इन्होंने सिर्फ तेईस इयर्स की एज में कर लिया था। तो आपको समझ में आया आर्यभट्ट के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बात की है आज के जीनियस आर्यभट्ट के बारे में। अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे हमारे थर्ड जीनियस के बारे में। Thank you.